अस्सलाम वालेकुम बच्चों, ये फिफ्थ क्लास का मैथ है। आज आप from a part of the whole पढ़ेंगे। आप पेज नंबर 66 देखें। From a part to the whole, this show one by five petals of a flower. ये दिखाता है फूल का पांचवा पत्ता। Complete the flower by drawing other petals. अब हमें इस फूल के बाकी पत्ते बनाकर तस्वीर पूरी करनी है। यहाँ एक पत्ता है तो हम और चार पत्ते बनाएँगे और तस्वीर पूरी हो जाएगी। अब आप दूसरी तस्वीर को देखो। The picture shows one third of the blades of a fan. तस्वीर हमें दिखाती है एक फैन का तीसरा हिस्सा। Complete the picture by drawing the other blades. कहते हैं बच्चों, तस्वीर को बाकी पंख बनाकर मुकम्मल करें। हम और दो पंख तस्वीर को पूरा करने के लिए लगाएँगे, जैसे तस्वीर, जिससे तस्वीर पूरी होगी। Half of the blades of another fan are shown here. तस्वीर में पंखे के आधे पंख दिखाए गए हैं। Complete the picture by drawing the other half. कहते हैं तस्वीर को पूरा करो आधा हिस्सा बनाकर। How many blades have you drawn? कहते हैं आपने कितने ब्लेड्स और बनाए। हम बच्चों एक पंख लगाएँगे तो इसका मतलब है हम लिखेंगे we have drawn one blade to the fan. अब आगे है rupees and paise. How many fifty will make a rupee? कहते हैं बच्चों कितने पचास पैसे एक रुपया बन, बनाते हैं। हम लिखेंगे बच्चों, यानी इसका मतलब है कि हम ए, एक रुपये का पचास पैसा रुपये का कितना हिस्सा है, यानी कितने इसके कितने रुपए और कितने डालें सिक्के तो ये रुपया बनेगा। ये एक ही पचास पैसे का एक सिक्का है। Is fifty paise half of one rupee? क्या पचास पैसा जो है वो रुपये का आधा हिस्सा है? आप सोचो, क्योंकि एक रुपये में सौ पैसे होते हैं तो पचास पैसे क्या होगा? एक रुपये का कौन सा हिस्सा होगा? क्या ये आधा है? How many twenty five will twenty five paise will make one rupee? और पच्चीस पैसे जो हैं वो एक रुपये का वो कितने रुपए में कितने होने चाहिए एक रुपये के लिए? Twenty five paise is one by four part of one rupee. जो पच्चीस पैसा है वो रुपये का चौथा हिस्सा, क्योंकि पच्चीस चार मिले तो एक रुपया बनता है और उस तरह सौ पैसे बनते हैं। Twenty paise is dash part of one rupee और जो बीस पैसे हैं वो रुपये का कौन सा हिस्सा हो गया? One by five. How many ten paise will make one rupee? अब दस पैसे एक के कितने कितने दस पैसे एक रुपया बन सकते हैं? सो, हम दिखाएँगे इसलिए ten paise is one by ten part of one rupee. दस के दस पैसे लाए तो वो बन गए ना सौ पैसा तो ए, ए, इसका एक बटे दस हिस्सा वन बाई टेन हिस्सा है। So ten paise is one by ten part of one rupee. तो ये था आज का लेसन। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे। खुदा हाफिज़।
Tam शोभने तो।